हेलो साथियों, स्वागत है आपका csp rizwan YouTube channel पर। आज हम बात कर रहे हैं UPPET 2022 की। पैट UPPET 2022 का Notification आया है, तो चलिए उस पर चर्चा करते हैं, पूरा Notification स्टडी करते हैं, देखते हैं Notification में क्या क्या है। सबसे पहले तो ओपनिंग डेट, तो 28/6/2022 इसकी प्रारंभिक डेट है और फॉर्म भरना जो है 28/6/2022 से शुरू हो जाएंगे। शुल्क जमा करना भी उसी दिन से शुरू होगा। लास्ट डेट है 27/7/2022, आखिरी तारीख इसकी 27/7/2022 है। आगे इंपॉर्टेंट चीज़ पर डिस्कस करते हैं। इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर लिखी हुई, उल्लेखनीय है कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 का परिणाम दिनांक 28/10/2021 को घोषित किया गया था, जबकि एक वर्ष की अवधि अर्थात दिनांक 27/10/2022 तक प्रभावी है। अतः आयोग द्वारा विभिन्न पदों के सापेक्ष चयन हेतु मुख्य परीक्षाओं के आयोजन हेतु जो विज्ञापन दिनांक 27/10/2022, मोटा माटी अगर हम इसको देखें तो पता चलता है कि 27/10/2022 तक के जो भी एग्ज़ाम होंगे उसके लिए 2021 का पैट चलेगा और 27/10/2022 के बाद जो है वो 2022 का पैट की जो, जो जिसका ये Notification है उसके द्वारा उसकी जो है भर्ती की जाएगी। मेंस की परीक्षा उसी के द्वारा 22 के द्वारा की जाएगी, जो भी भर्ती 27/10/2022 के बाद निकलेंगी। उम्मीद करते हैं आप समझ रहे होंगे। 27/10/2022 से पहले की सभी भर्तियां पैट 2021 से होंगी, उसके बाद पैट 2022 से होंगी। आगे देखिए लिखा हुआ है, प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के परिणाम की वैधता अवधि समाप्त होने के उपरांत मुख्य परीक्षाओं के आयोजन हेतु निर्गत किए गए विज्ञापनों के सापेक्ष मुख्य परीक्षाओं हेतु अभ्यर्थियों को शॉर्टलिस्ट प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2022 के स्कोर के आधार पर किया जाएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ पा रहे होंगे इस चीज़ को। आगे चलते हैं, Notification देखते हैं और आगे क्या है। ये Online Form भरे जाएंगे, केवल ऑनलाइन मोड से ही फॉर्म भरे जा सकते हैं, ऑफलाइन मोड से मोड से फॉर्म नहीं भरे जा सकते हैं। इसके बाद फॉर्म किस प्रकार से भरना है, फ़ोटो की क्या कंडीशंस हैं, वो सारा कुछ दिया हुआ है। ये सभी चीज़ें बेसिक हैं, हर फॉर्म में ये रहती हैं, आपको जानने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद इंपॉर्टेंट पे आते हैं फ़ीस। जनरल के लिए एक सौ पचासी रुपये, ओबीसी एक सौ पचासी रुपये, S C S T ninety five और पीएच के लिए पच्चीस रुपये फ़ीस रखी गई है। महिलाओं के लिए उनकी कैटेगरी के हिसाब से ही फ़ीस की व्यवस्था की गई है। फॉर्म का प्रिंट आउट लेना है, ये बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन है। शैक्षिक अर्हताएं जो हैं वो कक्षा 10 पास किया हुआ हो, हाई स्कूल पास किया हुआ हो। हर कैंडिडेट को हाई स्कूल पास करना है। एज की एलिजिबिलिटी देखें तो 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष की आयु तक के छात्र छात्राएं कैंडिडेट्स इसमें फॉर्म भर सकते हैं। और डेट का कैलकुलेशन क्या है, 1 जून 2082 से पहले का पैदा ना हुआ हो कैंडिडेट और 1 जुलाई 2004 के बाद का पैदा ना हुआ हो कैंडिडेट, अर्थात 18 से 40 वर्ष की आयु के कैंडिडेट्स में फॉर्म भर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं UPPET में।
इसके अलावा आरक्षण की व्यवस्था है, कई कैटेगरीज को एज में भी रिलैक्सेशन दिया गया है। जो स्केड्यूल है वो यथासंभव वेबसाइट पर डाल दिया जाएगा और जो स्कोर है वो आपका एक साल के लिए वैलिड होगा। आगे Syllabus की बात करते हैं, Syllabus क्या-क्या आएगा। सबसे पहले तो ये 100 नंबर का है, दो घंटे का समय है और पूर्णांक भी 100 है। एंशिएंट और मिडिवल हिस्ट्री पाँच नंबर में है, मॉडर्न हिस्ट्री पाँच नंबर में है। इसके बाद ज्योग्राफी पाँच नंबर में है, ज्योग्राफी में ये सारी नदियाँ, वन, खनिज वगैरह। इसके बाद इकोनॉमी पाँच नंबर में है और संविधान पाँच नंबर में है। इसके बाद जो सामान्य विज्ञान है वो पाँच नंबर में और मैथमेटिक्स पाँच नंबर में। देखिए मतलब जो जीके है वो है पाँच और पाँच दस और पाँच पंद्रह और पाँच बीस और पाँच पच्चीस और पाँच तीस नंबर की, जबकि जो मैथमेटिक्स है वो केवल और केवल पाँच नंबर की दी गई है। इसके बाद हिंदी पाँच नंबर, इंग्लिश पाँच नंबर, गद्यांश आएगा इंग्लिश में, पाँच पाँच नंबर की दोनों होंगी। रीजनिंग पाँच नंबर, चैप्टर कौन कौन से हैं वो क्लासिफाइड यहाँ किए गए हैं। इसके बाद करंट अफेयर्स दस नंबर और जी ए जनरल अवेयरनेस, भारत के पड़ोसी देश, देश की राजधानी मुद्रा वगैरह दस नंबर में है। इसके आगे अपठित हिंदी गद्यांश कॉम्प्रिहेंशन दस नंबर में, ग्राफ दस नंबर में, दो ग्राफ आएंगे पाँच पाँच नंबर के और तालिकाएं दस नंबर में, दो तालिकाएं आएंगी पाँच पाँच नंबर की। डिफ़िकल्टी लेवल जो होगा कक्षा दस के स्तर का होगा एनसीईआरटी का, और माइनस मार्किंग जो रखी गई है वो वन फोर्थ की माइनस मार्किंग रखी गई है। मतलब अगर आप कैंडिडेट चार सवाल गलत करता है तो उसका एक सही जो क्वेश्चन है वो कट जाएगा, गलत माना जाएगा। उम्मीद करते हैं पूरा Notification आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसके बाद और कुछ भी नहीं है, पूरा Notification आपको अच्छे से समझ में आया होगा। इसमें आपको कुछ भी पूछना है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अपने फ्रेंड्स में, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि प्रत्येक कैंडिडेट के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। और इस फॉर्म को आप जल्द से जल्द भर दें क्योंकि लास्ट टाइम पैट में यही हुआ था, एंड में जो वेबसाइट थी वो हैंग होने लगी थी, तो उसको पहले दूसरे दिन ही इसको एज सून एज पॉसिबल भरने की कोशिश करें। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही।